क्या चनाव के बाद पीएम बनने का मायवती का सपना पूरा होगा आखिर मायवती का पीएम बनने का दावा कितना मजबूत है लोग सबस्चनाव के आखरी चरण में पहुशने के साथ की एक बार फिर से विपक्षी दलों के बीच पीएम दावेदारी को लेकर चर्चा शुरू हो गई है ऐसे में इस फेरिस्ट में कई नाम हैं जो गाहे बगाहे पीएम बनने की अपनी महत्वकांशा का इसहार करते रहे हैं ऐसे नेताओं में ब्यस्पी सुप्रेमो मायवती भी शामिल है ऐसे मिया ये जानते हैं कि मायवती का पीएम बनने का सपना पूरा होने की कितनी संभावना है दरसल मायवती ने हाल ही में कहा था कि अगर उन्हें प्रधार मंत्री बनने का मौका मिला तो वो यूपी की अम्बेटकर नगर सीट से चुनाव लड़ेंगी जाहिर है माया का ये बयान पीम पत के एक और दाविदार टीमसी प्रमुक और पश्रिम बंगाल की सीम ममता बनेरशी को रास नहीं आया होगा पीम पत की रेस में अगर मायावती और ममता की बात करें तो दीदी भले ही गयर कॉंग्रेस और गयर बीज़िपी का नारा दे कर बाकी दलो का नेता बनने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन अम मायावती भी सीधे पाफ सवी कर्णों को साथने में जूटी हुई है मायावती के लिए समर्थन भी बढ़ रहा है बीज़िपी ने विधान सलवत चुनाव से पहले ही करनाटक में एश्टी देविकॉड़ा की पार्टी जेडियस के साथ गडबनन किया था और फाइदा ये रहा कि उसके कोर वोटरों ने जेडियस का भरपूर साथ दिया साथ इबीज़िपी भी एक सीट तिकालने में काम्याब हो गई सीम बनते ही कुमार स्वामी ने कह दिया कि वो पीम पत के लिए मायावती का समर्थन करेंगे इसके बाद हर्याणा के अभे चोटाला भी मायावती के साथ नज़र आ रहे हैं हाला कि मायावती के पीम की कुर्सी तक पहुशने के लिए समी करण ही नहीं अंक गड़िन भी बहुत कुछ तै करेगा SME NDA अगर 240 के आसपा सिमट जाए और UP में SP BSP की 50 सीटे आती हैं तो UP और अन्य दल मिला कर मायावती की अगवाई में नई सरकार बना सकते हैं लेकिन उस परिस्तिती में UP को 100 और अन्य के पास 150 सीट होनी चाहिए कॉंग्रेस ऐसा करने से चूकेगी नहीं क्योंकि इससे कॉंग्रेस को दलीत वोटरों का दिल जीतने का मौका मिल जाएगा वहीं अगर बीज़ोपी 150 सीटों के आसपा सिमटती हैं और अंडिया को कुल 200 सीटे आती हैं साथ ही UP में गडबंदन 50 सीटे जीतती हैं तो इस परिस्तिती में बीज़ोपी भी कॉंग्रेस को सत्ता में आने से रोकने के लिए मायवती को पीम पत का ओफर कर सकती है जानी पीम पत की रेस में मायवती के पीम बनने की संभावना सबसे ज्यादा नज़र आ रही है इंडिया नियूस वारल की रिपोर्ट